बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम nd year class. आज के लेक्चर में हम जो आपका लास्ट हीरो है Mustafa Kamal, उसकी जो रीडिंग है उसको कंप्लीट करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने इसको कंप्लीट किया था, the courage of its word is astonishing. आज हम अपना लेक्चर स्टार्ट करेंगे the grey Grand National Assembly. The Grand National Assembly sitting in Ankara will preside over the destiny of Turkey as long as the capital in, is in the hands of the foreigners. Okay ji, the Grand National Assembly की जो अंकारा में जो बैठी अजीम जो कौमी असम्बली थी, will preside over the destiny of Turkey, कि वो जो तुर्की है उसकी किस्मत के फ़ैसले करेगी उस वक़्त तक, as long as the capital is in the hands of the foreigners, जब तक जो दारुल खिलाफा है गैर मुल्कियों के कब्ज़े में है। It has appointed an executive council, इसने एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल मुकर्रर कर दी है, which has taken in hand the government of the country, जिसने मुल्क की हुकूमत की बागडोर संभाल ली है। Istanbul, the Sultan and the government being in the hands of the enemies. Istanbul, बादशाह और जो गवर्नमेंट है दुश्मन के कब्ज़े में है। All orders from there are automatically null and void. Null and void mean ख़त्म। नल एंड वाइड का मीनिंग क्या होता है? गैर मुअस्सर, इलीगल एंड इनवैलिड। कि इस्तानबुल सुल, जो जो कैपिटल था, सुल्तान और जो गवर्नमेंट है, चूँकि ये दुश्मन के कब्ज़े में है, इसलिए इनकी तरफ से आने वाले सारे जो अहकामात हैं वो कल अदम हैं। The nation right have been violated, जो कौम के हकूक़ हैं have been violated, वो गज़ब किए गए हैं। Violate mean disobey, disregard. The Turkish nation, जो तुर्क कौम है, though calm is determined to maintain its right, अगरचे पुरअमन है, is determined to maintain its right, लेकिन वो अपने जो हकूक़ हैं उनको मनवाने के लिए पुरअज़्म है। As a sovereign independent state, एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के जो अपने हकूक़ हैं उनको मनवाने के लिए वो पुरअज़्म है। ओके जी, नेक्स्ट पैराग्राफ। एट लास्ट, आखिर में, as the month of May 1920 was drawing to its close, कि जब 1920 में जो मई का महीना था वो ख़त्म हो रहा था, the Allies publish the terms, जो इत्तेहादी थे उन्होंने शराइत जो थी वो मंजर आम पर लेकर आए ऑफ पीस अमन की which they were willing to make with Mehmed four जो वो मेहमद जो फोर था उसके साथ तय करना चाहते थे। A small and helpless Ottoman Empire was to be entirely under the supervision of the Allied powers. कि जो एक छोटी सी और बेबस जो सल्तनत उस्मानिया थी एंटायरली मीन कम्प्लीटली मुकम्मल तौर पर सुपरविजन निगरानी में थी इत्तेहादी कुव्वतों के। ऑल the Arab provinces कि उन्होंने इत्तेहादी कुव्वतों के अंडर रहना था। ऑल the Arab provinces जो अरब सूबे थे were to become mandated territories. Mandated territory mean वो भी उसे भी मातहत इलाका बना दिया गया। The whole of Eastern Anatolia जो अनातोलिया ईस्टर्न में जो मशरकी अनातोलिया था was to be added to the state of Armenia उसको आर्मीनिया की रियासत में शामिल होना था। अराउंड इज़मीर के इज़मीर के इर्द गिर्द was to be a large Greek district एक बड़ा यूनानी ज़िला बनना था। Cilicia was to go to the French जो सिसलिया था उसे फ्रांस को मिल जाना था। The Ottoman capital itself was to be an international centre जो सल्तनत उस्मानिया का जो दारुल खिलाफा था उसने खुद कंट्रोल में चले जाना था बरतानिया के, फ्रांस और इटली के। Only the immediate hinterland of the Istanbul सिर्फ इस्तानबुल का जो करीबी इलाका था, मुज़ाफ़ाती जो इलाका था was to remain of the once extensive उसने टर्की ने यूरोप के उसने यूरोप में तुर्की के तौर पर बाकी रहना था, जो कि कभी एक बहुत बड़ी सल्तनत हुआ करती थी। ये थी जो डिवीजन थी जो कि अलाइज जो कर रहे थे। The terms, if widely accepted, would have been the death sentence not only the Ottoman Empire but of what was now correctly described as Turkey. Term the जो शराइत थी if widely accepted, अगर इनको पूरी तरह मान लिया जाता तो would have been the death sentence death sentence तो ये एक मौत का परवाना था not only of the Ottoman Empire सिर्फ सल्तनत उस्मानिया के लिए नहीं but of what was now correctly described बल्कि इसके लिए भी जिसे अब सही मानों में तुर्की कहा जाता था by entertaining the very idea of signing a treaty treaty mean agreement मुआहदा एंटरटेन मीन गौर करना कंसिडर कि ऐसी शराइत पर मबनी मुआहदे पर दस्तखत करने के तसव्वुर पर गौर करने के बायस। इस तरह की जो शराइत पर मबनी एक मुआहदा था जिस पर ऑटोमन जो गवर्नमेंट थी इस्तानबुल में was branded by the patriots as a puppet government of traitors कि।
The terms of, if widely accepted, would have been the death sentence not only of the Ottoman Empire but of what was now correctly described as Turkey. By entertaining the very idea of signing a treaty, by entertaining गौर करने पर the very idea of signing a treaty, इस तरह के मुआहदे पर दस्तखत करने पर गौर करने के लिए बेस्ड ऑन सच टर्म्स, इस तरह की शराइत पर दी ऑटोमन गवर्नमेंट जो सल्तनत उस्मानिया थी इस्तांबुल में was branded by the patriots, कि जिस पर ठप्पा लगा दिया गया था बाय the patriots, ये जो मुहिब्बुल वतन लोग थे, एज अ पपिट कठपुतली का गवर्नमेंट का, ट्रेटर्स गद्दारों की, एंड डूटार्ड्स और जो बूढ़े हो चुके थे, and almost the entire Turkish nation accepted the Turkish government at Ankara, और तकरीबन जो तमाम जो तुर्क कौम थी उन्होंने अंकारा की तुर्क हुकूमत को कबूल कर लिया। सेकेंड इस पैराग्राफ में वो क्या डिस्कस कर रहे हैं कि ये जो हमने अभी इस पैराग्राफ को पढ़ा है कि ये जो टर्म्स थी जिन पर पीछे पिछले वाले पैराग्राफ में हमने कुछ डिस्कस किया कि ये जो अलाइज थे उन्होंने कुछ टर्म्स थी कि ये इलाका इसके अंडर चला जाएगा, ये इसके अंडर चला जाएगा, तो इन सब का मतलब ये था कि जो सल्तनत उस्मानिया थी वो ख़त्म हो जाएगी। तो फिर क्या किया कि Mustafa Kamal ने जो अंकारा में तुर्कों की हुकूमत कायम की थी, सारे लोगों ने उस गवर्नमेंट को कबूल कर लिया। There was no one to enforce the terms of the treaty in the event of Mehmed signing it. There was no one, कोई भी नहीं था, to enforce the terms of the treaty, मुआहदे की शराइत को नाफिज करने के लिए, in the event of Mehmed signing it, Mehmed के दस्त मेहमद के जो इस मुआहदे पर दस्तखत कर देने की सूरत में इसकी शराइत को नाफिज करने वाला कोई भी नहीं था। On the twenty first August nineteen twenty one the Greeks attack, यूनानियों ने हमला किया, इन दी माउंटेन कंट्री के जो पहाड़ी इलाके में, अबव the Sakarya river, Sakarya दरिया के ऊपर, some fifty kilometres west of Ankara, Ankara से पचास किलोमीटर दूर, दी टू वेलियंट पीपल, जो दो बहादुर लोग थे, fought almost man to man, दो बदू उन लोगों की जो दो बहादुर कौमें थी उनकी लड़ाई हुई। फॉर फोर्टीन डेज, चालीस दिनों के तक, under the burning heat of the sun, सूरज की चिलचिलाती धूप में, the Greeks attacking with reckless, जो यूनानी थे वो भी बेजिगरी से हमलावर होते रहे। Abandon the Turks hanging grimly on the heights, और वो क्या करते रहे, जो तुर्क जो थे साबित कदमी से पहाड़ों पर डटे रहे। Mustafa Kemal now their commander in chief, और Mustafa Kamal अब इनका सिपह सालार था। ये लड़ाई कितने दिन तक होती रही? For forty fourteen days.
Okay जी, वेलियंट जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे, वेलियंट मीन बहादुर, ब्रेव एंड हीरोइक, रेकलेस बेजिगरी से, केयरलेस एंड वाइल्ड, अबंडन जान की बाजी, केयरलेसनेस एंड वाइल्डनेस, ग्रिमली पुरअज़म, firmly and relentlessly. By the fourth of September, चार सितंबर को the critical moment had come, जो फैसले की घड़ी थी वो आ गई। The Greeks were at the end of their strength, जो यूनानी थे उनकी जो ताकत जवाब दे रही थी। ऑन the twelfth, बारह सितंबर को दे क्रॉस the स्कारिया, उन्होंने क्रॉस स्कारिया रिवर को पार किया and began to retire steadily, और मुसलसल वो पीछे हटते गए। But there was no question of the Turks immediately following up their advantage. But लेकिन there was no question of the Turks, कि तुर्कों ने इन इनका पीछा करने करके फ़ायदा उठाया। कि but there was no question of the Turks the immediately following up their advantage, कि तुर्कों ने फौरी तौर पर इनका पीछा किया और उस चीज़ का उन्होंने फ़ायदा उठाया। It was not till the end of August 1922 that Mustafa Kemal was able to sound his famous battle call, कि Mustafa Kamal ने अपनी जो एक मशहूर जंगी नारा लगाया, soldiers your goal is the Mediterranean forward, कि तुम्हारी मंजिल बहीरा रोम है, फॉरवर्ड आगे बढ़ो। Critical means crucial and very critical moment, important moment. Retire, retire mean वापस होना, withdraw and retreat. Six days later, छः दिन बाद, the advance guard जो हरावल दस्ता था ऑफ टर्किश तुर्कों का, ऑफ टर्किश नेशनल फोर्सेस के जो तुर्क जो को तुर्क कौमी जो अफवाज के हरावल दस्ता जो था, drawn within sight of the Mediterranean, वो बहीरा रोम के बिल्कुल सामने था। देयर ले इज़मीर क्राउडेड, वहाँ पे इज़मीर जो था वो पुरहजूम था, एंड ओवरफ्लोइंग विद रिफ्यूजीज, और पनाह गज़ीनों से भरा हुआ था। There were ships for the Greek soldiers, यूनानी सिपाहियों के वहाँ पर जहाज़ थे, but none for the Greek, यूनानियों के लिए नहीं, एंड अर्मीनियन के लिए नहीं। क्रेज्ड विद फियर, वो पागल हुए हुए थे खौफ के साथ। इन दी हार्बर टावर, जो बंदरगाह में बुलंदो बाला जो टावर थे, दी अलाइड बैटल शिप्स, इत्तेहादियों के जंगी जहाज़ थे। लाचार to do anything except to take away as many refugees on board as possible, कि वो लाचार हुए हुए थे, सिर्फ उनके लिए क्या मुमकिन था कि वो जो उनके पनाह गज़ीन थे उनको उसमें सवार कर रहे थे। The Greeks alone were at war with the rebel Turks, जो यूनानी थे वो तन्हा ये जो बागी तुर्क थे इनके साथ जंग लड़ रहे थे।
A long time a long time of decorated cars entered Izmir on the 9th of September 1922. On the either side an escort of cavalry. Escort of cavalry, escort means साथ साथ चलना, protection and bodyguard. Cavalry mean घुड़सवार दस्ता, हॉर्स सोल्जर्स। कि क्या हुआ, long line of decorated car, एक लंबी लाइन जो सजी हुई कारों की थी वो एंटर हुई नाइन्थ सितंबर 1922 को इज़मीर में। On the either side an escort of cavalry, उसकी दोनों तरफ एक घुड़सवार दस्ता था। इन द लीडिंग कार, सबसे जो आगे एक गाड़ी थी, वाज Mustafa Kamal, Mustafa Kamal की थी, जो कि कमांडर इन चीफ था of the Free Turkish Forces, तुर्क आज़ाद तुर्कों की फ़ौज का, and the saviour of Turkey, और तुर्की का निजात दहिंदा था। Three days after the change of government, government की तब्दील होने के तीन दिन बाद, fire broke out in several parts of the city at once, शहर में अचानक से जो थी वो आग लगी, आग भड़क उठी, भड़क उठी। And greater part of Izmir was reduced to ashes, और इज़मीर का बहुत बड़ा हिस्सा जो था वो खाक में, राख में तब्दील हो गया। सेवियर मीन निजात दहिंदा, rescuer and deliverer, ashes mean राख, dust. Mustafa Kemal now realised, Mustafa Kamal ने अब महसूस किया that he must at last persuade the Ankara government to make an end of the puppet show in the old capital, कि अब इसे कम से कम अंकारा की हुकूमत को, जो पुराने दारुल खिलाफा में कठपुतली तमाशा है, उसको ख़त्म करने का कहना चाहिए। ही प्रपोज, उसने तजवीज़ दी that Sultanate should be abolished, कि जो सल्तनत है, कि तुर्की की जो अजीम है, तुर्की की जो, जो सल्तनत जो एक हुकूमत थी उसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देना चाहिए। ही प्रपोज दिस, अच्छा, the Grand Turkish National Assembly gave the verdict, जो अजीम जो कौमी असम्बली थी तुर्कों की, उसने ये फैसला दिया। वर्डिक्ट मीन डिसीजन, फैसला। बाय the यूनिनिमस मुत्तफ़िका, यूनिनिमस मीन मुत्तफ़िका, यूनाइटेड एंड यूनिफॉर्म, कि एक मुत्तफ़िका वोट से of the Grand National Assembly of Turkey, तुर्की की जो नेशनल असम्बली थी उसके मुत्तफ़िका वोट से द सल्तनत is abolished, कि जो खिलाफत जी थी उसको ख़त्म कर दिया गया। On the fourth of November 1922 Rifat carried out a coup d'etat at Istanbul, कि रिफ़त ने इस्तानबुल में जो ज़बरदस्ती हुकूमत की तब्दीली पर अमल दरामद करवाया। ऑन the following day, कि अगले दिन दी ऑटोमन कैबिनेट, जो सल्तनत उस्मानिया की काबीना थी, रिजाइंड ऑफिस, उन्होंने इस्तीफ़े दे दिए एंड वाज not replaced, और इसकी जगह किसी ने भी नहीं Coup d'etat coup d'etat coup d'etat C O U P D coup d'etat coup d'etat mean a violent or illegal change in government कि गवर्नमेंट में ज़बरदस्ती तब्दीली, जो इस पैराग्राफ में हमने जो वर्ड पढ़ा है को डेटा को डेटा मीन का मीनिंग क्या है कि ज़बरदस्ती हुकूमत को तब्दील कर देना। फॉर अ फ्यू डेज़ चंद दिनों तक Mehmed stood his ground Mehmed अपनी बात पर डटा रहा the ruler of a palace जो कि महल का हुक्मरान था एंड अ प्राइवेट पार्क और एक पार्क का हुक्मरान था। फेल्ट उसने महसूस किया he could trust no one वो किसी पर भरोसा नहीं कर सकता but an old conductor of the royal orchestra orchestra mean a group of musician के मासवाए शाही साजिंदों के एक बूढ़े जो एक उसका एक था, वो मौसीकी बजाने वाला उस पर। Whom at last he sent to Sir Charles Harrington to crave crave mean to request जिसको उसने चार्ल्स हैरिंगटन की तरफ भेजा कि रिक्वेस्ट करे ब्रिटिश प्रोटेक्शन की for the emperor of powerful emperors कि ये जो शहनशाह, जो ताकतवरों का शहनशाह है रिफ्यूज ऑफ सॉवरन्स जो कि बादशाहों का अपना पनाहगाह है distributor of crowns distributor of crowns to the kings of the earth ज़मीन पर जो है धरती के बादशाहों को तकसीम, ताज तकसीम करने वाले मास्टर ऑफ यूरोप यूरोप का जो मास्टर है, एशिया का, अफ्रीका का high king of the two seas के दो समंदरों के जो अजीम बादशाह थे इसने किसको कहा है? सर चार्ल्स हैरिंगटन के पास उसने अपने एक पैगाम एक भेजा और ये जो सारे वर्ड्स हैं इसमें उसने उस जो किंग था उसको अप्रिशिएट किया हुआ है। It was the seventeenth of November okay ji it was the seventeenth of November ये seventeenth of November nineteen twenty two की बात थी। अब ब्रिटिश मोटर एंबुलेंस एक जो ब्रिटिश जो गाड़ी थी drew up at a side door of the palace महल के एक दरवाजे से निकली वेयर मेहमद वाज स्टेइंग जहाँ पे वो रह रहा था। Some baggage was brought out of the palace कुछ सामान निकाला गया and placed in the car an elderly man followed उसके पीछे एक बूढ़ा आदमी आया। A British officer took the old gentleman's umbrella as he entered the vehicle जब वो गाड़ी में बैठा उसकी उसने अम्ब्रेला को पकड़ लिया। The door was closed दरवाज़ा बंद हो गया and the ambulance drove away और गाड़ी ने चलना शुरू किया। The last of the Sultan was on his way to exile आखिरी जो सुल्तान था अपनी जिला वतनी की तरफ रवाना हो गया। Okay ji a greater sovereign than all the Ottoman Sultan was now in the seat of power at Ankara. अब क्या था कि तमाम जो उस्मानी बादशाहों से बड़ा बादशाह अंकरा में अपनी इक़्तिदार की सीट पर बैठा हुआ था। Expressed through a leader who was at one and the same time both dictator and democrat जो कि एक ही वक्त में आमर भी था और जमहूरियत पसंद भी था।
It was at the end of an age एक ऐसे दौर का ख़ात्मा था, एक दौर का ख़ात्मा हुआ। On the twenty ninth October nineteen twenty three the name of the Ottoman Empire was wiped from the slate of history तारीख की तख्ती से सल्तनत उस्मानिया का नाम ख़त्म कर दिया गया। A salute of hundred and one hundred guns proclaimed the foundation of Turkish Republic के एक सौ एक तोपों की सलामी दी गई। जमहूरिया तुर्की के क़याम का ऐलान किया गया और Mustafa Kemal as the president and General Ismet Inonu as the prime minister के जो जनरल इस्मत इनोनू था उसको प्राइम मिनिस्टर का दर्जा दिया गया। ओके जी। आगे आप लोगों के सेकेंड ईयर ये हैं फोर क्वेश्चन आप लोगों ने डिस्कस करने हैं। ये क्वेश्चन कौन कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर है nine. What were the terms offered to Turkey by the Allies? कि तुर्कों को अलाइस ने कौन सी जो शराइत थी वो ऑफ़र की थी? नेक्स्ट क्वेश्चन है give an account of the Greek attack and its defeat. Next question है give an account of the departure of Mehmet from Istanbul and okay ये थ्री क्वेश्चन आप लोगों ने लर्न करने हैं। दोबारा से क्वेश्चन रिपीट करती हूँ। What were the terms offered to Turkey by the Allies and give an account of the Greek attack and its defeat and give an account of the departure of Mehmet from Istanbul. ये आपके बुक पर कौन कौन से क्वेश्चन नंबर कौन कौन से हैं, ये ज़रा ये भी बता देती हूँ आप लोगों को। ये हैं question number nine, ten and eleven. Second year आज के लेसन में आप लोगों को क्या याद करना question number nine, ten and eleven. और जो हमने रीडिंग की है उसके सिनोनिम्स में साथ साथ एक्सप्लेन करती रही हूँ, उनको भी आपने अच्छे तरीके से याद करना है। नेक्स्ट है ये आप लोगों के idioms हैं 191 से in keeping with, in low spirit, in so far as and in spite of, in the air, in somebody's good books, in the doldrums, in the nick of time, in the teeth of and a jail bird. 200 तक 191 से 200 तक आप लोगों ने idioms याद करने। ओके जी, सेकेंड ईयर आज का आपका लेसन है Mustafa Kamal की जो रीडिंग हमने की है उसके सिनोनिम्स देखने हैं। Question number nine, ten and eleven सारा आज हमने रीड किए हैं इन क्वेश्चन के आंसर्स, इनको याद करना है। टेन आपने idioms याद करने हैं। आज हमारे 200 idioms हो गए हैं। ओके जी।